नमस्कार, महान देशभक्त और क्रांतिकारी birsa munda की जयंती से जुड़े इस विशेष कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रतिबिंब शर्मा। आज 15 नवंबर है, स्वतंत्रता सेनानी भगवान birsa munda की जयंती, जिसे राष्ट्र आज पहले जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मना रहा है। इस अवसर पर संसद भवन परिसर में एक विशेष कार्यक्रम होने जा रहा है, जिसमें प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, Rajya Sabha के उपसभापति, जनजातीय मामलों के मंत्री और अन्य केंद्रीय मंत्रियों के साथ साथ सांसद birsa munda की प्रतिमा पर पुष्पांजलि अर्पित करेंगे। हम बता दें कि इस सप्ताह प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस मनाने की घोषणा की गई। जनजातीय गौरव दिवस के अंतर्गत 15 नवंबर से 22 नवंबर तक साप्ताहिक समारोह की आयोजन योजना बनाई गई है, जो देश भर में किए जाएंगे। और इस दौरान देश भर में होने वाले विभिन्न कार्यक्रम जो है कहीं ना कहीं श्रद्धांजलि स्वरूप भगवान मुंडा को याद करेंगे। और 16 नवंबर से नई दिल्ली में राष्ट्रीय आदि महोत्सव का आयोजन भी किया जाएगा, जो जनजातीय उत्पादों के लिए एक मंच प्रदान करेगा और जनजातीय कला और उनकी संस्कृति को प्रदर्शित करेगा। देश भर में जनजातीय समुदाय birsa munda को भगवान के रूप में मानते हैं। जनजातीय गौरव दिवस आजादी के अमृत महोत्सव के रूप में मनाया जा रहा है। इस अवसर पर संसद परिसर में आदिवासी कलाकार भी आए हैं और वो भी इस अवसर पर अपनी प्रसन्नता गा बजाकर व्यक्त कर रहे हैं। जी हाँ, देख सकते हैं आप ये संसद भवन परिसर के समक्ष आदिवासी कलाकार जो आ, पहले जनजातीय गौरव दिवस पर अपनी प्रसन्नता व्यक्त कर रहे हैं। कुछ एक क्षण में संसद भवन परिसर में एक विशेष कार्यक्रम होगा, जहां पर भगवान birsa munda को श्रद्धा सुमन अर्पित किए जाएंगे। प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, Rajya Sabha के उपसभापति, केंद्रीय मंत्री और सांसद उस पूरे कार्यक्रम में रहने वाले हैं। और बहुत जल्द हम आपको लेकर
संसद भवन परिसर में भगवान birsa munda प्रधानमंत्री पुष्पांजलि अर्पित करेंगे। उनके स्वागत में एक सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन भी किया जाएगा।
जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज birsa munda की जयंती के अवसर पर जनजातीय गौरव दिवस समारोह का नेतृत्व कर रहे हैं। प्रधानमंत्री ने सुबह ट्वीट कर birsa munda की जयंती पर आदर पूर्ण श्रद्धांजलि देते हुए कहा कि भगवान birsa munda स्वतंत्रता आंदोलन को तेज धार देने के साथ साथ आदिवासी समाज के हितों की रक्षा के लिए सदैव संघर्षरत रहे। देश के लिए उनका योगदान हमेशा स्मरणीय रहेगा। पीएम ने झारखंड के सभी निवासियों को राज्य स्थापना दिवस की शुभकामनाएं भी दी।
इसके अतिरिक्त राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू और लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने भी Twitter के जरिए अंग्रेजों के शोषणकारी शासन के विरुद्ध संघर्ष करने वाले birsa munda को नमन किया और राज, झारखंड राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर राज्य की जनता को शुभकामनाएं दी। भगवान birsa munda की जयंती पर मनाए जाने वाले जनजातीय गौरव दिवस के अवसर पर देश एक ऐतिहासिक पल का गवाह बना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भगवान birsa munda स्मृति उद्यान सह स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय का उद्घाटन किया। झारखंड के रांची में जेल परिसर में यह संग्रहालय बनाया गया है, जहां birsa munda ने कैद के दौरान अंतिम सांसें ली थी।
15 नवंबर की ये तारीख धरती आबा भगवान birsa munda की जन्म जयंती, झारखंड का स्थापना दिवस और देश की आजादी के अमृत महोत्सव का ये कालखंड, ये अवसर हमारी राष्ट्रीय आस्था का अवसर है। भारत की पुरातन आदिवासी संस्कृति के गौरव गान का अवसर है और ये समय इस गौरव को भारत की आत्मा जिस जनजातीय समुदाय से ऊर्जा पाती है, उनके प्रति हमारे कर्तव्यों को एक नई ऊंचाई देने का भी है। इसलिए आजादी के इस अमृत काल में देश ने तय किया है कि भारत की जनजातीय परंपराओं को, इसकी शौर्य गाथाओं को देश अब और भी भव्य पहचान पहचान देगा। इसी क्रम में ये ऐतिहासिक फैसला लिया गया है कि आज से हर वर्ष देश 15 नवंबर यानी भगवान birsa munda के जन्म दिवस को जनजातीय गौरव दिवस में मनाएगा।
जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जिन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भगवान birsa munda स्मृति उद्यान सह स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय का आज उद्घाटन किया। हम बता दें कि झारखंड के रांची में जेल परिसर में ये संग्रहालय बनाया गया है, जहां birsa munda ने कैद के दौरान अंतिम सांसें ली थी और अपनी जान देश के नाम न्यौछावर कर दी थी। और प्रधानमंत्री यहाँ पर इस अवसर पर बोलते हुए उन्होंने कहा कि आदिवासी समुदाय और समाज ने देश के निर्माण में लगातार योगदान दिया है, चाहे वो स्वाधीनता संग्राम हो, चाहे स्वाधीनता प्राप्त करने के पश्चात का देश का जो है देश की यात्रा रही हो, देश निर्माण की यात्रा रही हो, उसमें उनका इनपुट, उनका, उनकी सहभागिता बेमिसाल है। अब उनके पहचान को एक ऐतिहासिकता देने का अवसर है और ये पहचान जो है अमृत महोत्सव के दौरान देश भर में मनाए जाने वाले अलग-अलग कार्यक्रम के माध्यम से दी जाएगी। जी हाँ, हम आपको सीधी तस्वीरें दिखा रहे हैं संसद भवन परिसर से। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला पहुंच चुके हैं कार्यक्रम स्थल पर। जैसा कि हमने कहा कि कुछ क्षण में प्रधानमंत्री भी कार्यक्रम स्थल पर होंगे और आज birsa munda जी की जयंती है, 15 नवंबर है और इस दिवस को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में आज से मनाया जाना शुरू होगा और हर बरस इस दिवस को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाया जाएगा। और इस बार क्योंकि पूरा देश आज़ादी के 75 वर्ष को अमृत महोत्सव के रूप में मना रहा है, पूरे सप्ताह यानी कि आज से लेकर 15 नवंबर से लेकर 22 नवंबर तक लगातार देश भर में जनजातीय जो है समुदाय से जुड़े हुए कार्यक्रम होंगे और जनजातीय गौरव दिवस को अलग-अलग सांस्कृतिक कार्यक्रमों के माध्यम से देश भर में मनाया जाएगा। ये सीधी तस्वीरें अभिवादन स्वीकार करते हुए लोकसभा अध्यक्ष, माननीय सांसदों और केंद्रीय मंत्रियों का और साथ में Rajya Sabha के उपसभापति भी हैं, आप न, देख सकते हैं अपने टेलीविजन स्क्रीन पर। और कुछ ही क्षण में प्रधानमंत्री भी पहुंचने वाले हैं कार्यक्रम स्थल। जैसा कि हम आपको बता चुके हैं, birsa munda जी की आज जयंती है। birsa munda जी जिन्होंने 25 वर्ष की छोटी सी आयु में अपनी जान देश के नाम न्यौछावर कर दी थी, आज उनका जन्मदिन है, उनकी जयंती है और उनकी जयंती देश भर में जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाई जा रही है। और आ, इस गौरव दिवस को मनाने के लिए पूरे सप्ताह भर देश भर में अलग-अलग जगह अलग-अलग सांस्कृतिक कार्यक्रम किए जा रहे हैं। और जैसा कि हमने बताया कि आज प्रधानमंत्री ने वर्चुअली जो है आ, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भगवान birsa munda स्मृति उद्यान सह स्वतंत्रता सेनानी संग्रहालय का उद्घाटन किया। झारखंड के रांची में जेल परिसर है और ये संग्रहालय जो है उस जेल परिसर में बनाया गया है जहां birsa munda जी ने कैद के दौरान अंतिम सांस ली थी। और हमने ये भी पता है कि लगातार ट्वीट के माध्यम से राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू और लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने Twitter के जरिए अंग्रेज अंग्रेजों के शोषणकारी शासन के विरुद्ध संघर्ष करने वाले birsa munda को नमन किया है और झारखंड राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर राज्य की जनता को शुभकामनाएं दी हैं। और ये सीधी तस्वीर आप देख सकते हैं।
संसद भवन परिसर के सामने से और कुछ ही क्षण में प्रधानमंत्री पहुंचने वाले हैं और प्रधानमंत्री के पहुंचते ही प्रधानमंत्री को देख सकते हैं आप अपने टेलीविजन स्क्रीन पर। प्रधानमंत्री पहुंच चुके हैं और प्रधानमंत्री के पहुंचने के पश्चात अब क्रांतिकारी birsa munda जी की जयंती से जुड़े कार्यक्रम की बाकायदा आज जो है शुरुआत हो चुकी है। और birsa munda जी की जयंती, जिसे राष्ट्र आज पहले जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मना रहा है, इस अवसर पर संसद भवन परिसर में विशेष कार्यक्रम हो रहा है और प्रधानमंत्री उस कार्यक्रम में सम्मिलित होने के लिए पहुंच चुके हैं। लोकसभा अध्यक्ष हैं, Rajya Sabha के उपसभापति हैं, केंद्रीय मंत्री हैं, सभी माननीय सांसद वहां पर मौजूद हैं और प्रधानमंत्री भगवान birsa munda जी की प्रतिमा के समक्ष पहुंच चुके हैं। पुष्प अर्पित करेंगे और पहले लोकसभा अध्यक्ष पुष्पांजलि अर्पित करते हुए आप देख सकते हैं अपने टेलीविजन स्क्रीन पर नमन करते हुए इस महान योद्धा जिसने 25 वर्ष की छोटी सी आयु में अपना जीवन देश के नाम न्यौछावर कर दिया। अब प्रधानमंत्री पुष्पार्जित करते हुए भगवान birsa munda की प्रतिमा पर नमन करते हुए और प्रधानमंत्री ने श्रद्धा स्वरूप भगवान birsa munda की जयंती को जनजातीय गौरव दिवस के मनाने की घोषणा कैबिनेट की बैठक में पिछले सप्ताह की थी और आज से जनजातीय गौरव दिवस के कार्यक्रम देश भर में आयोजित किए जा रहे हैं। केंद्रीय मंत्री भी आप देख सकते हैं अपने टेलीविजन स्क्रीन पर पुष्पांजलि अर्पित करते हुए, श्रद्धा सुमन अर्पित करते हुए, याद करते हुए, नमन करते हुए उस महान योद्धा को, महान क्रांतिकारी को जिसने 25 साल की उम्र में अपना बलिदान दिया, देश के नाम बलिदान दिया। हम बता दें भगवान birsa munda ने पहले किसानों को एकत्रित किया, चूंकि उस समय अंग्रेज़ों का काल था, अंग्रेज़ों का शासन था और भयंकर सूखा पड़ा था। भयंकर सूखे के बावजूद भी मोटा लगान ब्रिटिश हुकूमत किसानों से वसूल रही थी। उसका विरोध birsa munda जी ने किया, उनको जेल में डाल दिया गया। जेल से बाहर आने के बाद अपने सभी जनजातीय साथियों को एकत्रित किया और उन्होंने बाकायदा एक रणनीति बनाकर युद्ध छेड़ दिया ब्रिटिश हुकूमत के विरुद्ध। और हम ये भी बता दें कि एक बार उन्होंने बुरी तरीके से परास्त कर दिया था ब्रिटिश सेना को, लेकिन फिर जिस तरीके से मैनिपुलेट करके या फिर कह सकते हैं अपनी डिप्लोमेसी के जरिए भगवान birsa munda को गिरफ्तार कर लिया गया और उन्होंने 25 वर्ष की अल्पायु में देश की खातिर अपनी जान दे दी। आदिवासी कलाकार जिनकी प्रस्तुति हमने अभी दिखाई थी, उनसे मिलते हुए प्रधानमंत्री अभिवादन स्वीकार करते हुए न केवल पूरे देश में आज से सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किए जाने वाले हैं एक सप्ताह के लिए, बल्कि जनजातीय समाज के द्वारा बनाए गए हथकरघा के सामान को लेकर भी देश के अलग-अलग क्षेत्रों में विशेष कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं, विशेष हाट लगाए जा रहे हैं, फेस्टिवल्स होंगे, अफेयर्स लगा, लगाए जा रहे हैं। और देख सकते हैं जहां आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री बातचीत करते हुए आदिवासी जनजातीय समाज के कलाकारों से, जिन्होंने अभी एक सुंदर प्रस्तुति दी। और हम बता दें कि प्रधानमंत्री के आह्वान पर आज से जनजातीय गौरव दिवस मनाया जा रहा है और इस अवसर पर आज से लेकर 22 नवंबर तक देश भर में आदिवासी गौरव दिवस से जुड़े हुए विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे, जिसमें सांस्कृतिक कार्यक्रम विशेष रूप से आयोजित होंगे। इसके अलावा हथकरघा से जुड़े हुए जनजातीय समाज के सामानों से जुड़े हुए भी अलग-अलग कार्यक्रम, अलग-अलग इवेंट्स देश भर में आयोजित किए जाएंगे। प्रधानमंत्री कार्यक्रम स्थल से अब निकलते हुए साथ में लोकसभा अध्यक्ष, Rajya Sabha के उपसभापति, केंद्रीय मंत्री उनको उनके वाहन तक ले जाते हुए। और हम बता दें कि आज एक वर्चुअल कार्यक्रम के द्वारा भगवान birsa munda से जुड़ी हुई एक संग्रहालय का झारखंड में जो है उसका उद्घाटन किया गया। इसके पश्चात कुछ ही देर में प्रधानमंत्री आज मध्य प्रदेश में भी होंगे और मध्य प्रदेश में भी भगवान birsa munda की जयंती और आदिवासी जनजातीय गौरव दिवस से जुड़े हुए विभिन्न कार्यक्रम होंगे। और उन जी हाँ, आपने देखा, देखी सीधी तस्वीरें जो कि संसद भवन परिसर से आपको हम दिखा रहे थे, आपके साथ शेयर कर रहे थे। प्रधानमंत्री उस कार्यक्रम में शिरकत कर रहे, कर रहे थे और उन्होंने श्रद्धा सुमन अर्पित किए भगवान birsa munda को। उनकी जयंती है और उनकी जयंती के अवसर पर जनजातीय गौरव दिवस मनाने की घोषणा की है और आज से ये तमाम कार्यक्रम शुरू हो गए हैं। छोड़े जाते हैं इस कार्यक्रम में आपको भगवान birsa munda से जुड़े हुए एक वृत्त चित्र के साथ। मुझे दीजिए आज्ञा, नमस्कार।
15 नवंबर वर्ष 1875 में birsa munda का जन्म झारखंड के खूंटी जिले में हुआ। मुंडा एक जनजाति समूह था जो झारखंड के छोटा नागपुर पठार में रहते थे। वे भारत के प्रसिद्ध स्वतंत्रता संग्राम सेनानी और आदिवासियों के महानायक रहे। बिरसा जी को वर्ष 1900 में ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध आदिवासी लोगों को संगठित करने के आरोप में गिरफ्तार किया गया। भारतीय इतिहास में birsa munda एक ऐसे नायक थे जिन्होंने भारत के झारखंड में अपने क्रांतिकारी चिंतन से आदिवासी समाज की दशा और दिशा बदलकर नवीन सामाजिक और राजनीतिक युग का सूत्रपात किया।